आज मैंने सोचा कुछ खास tips लेके आऊं आपके लिए, जो सबसे ज़्यादा आपके काम आए और साथ ही में आपका समय बचाए। Hello everyone and welcome back my channel. कैसे हैं आप सभी लोग? होप आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, मेरे जो टिप होते हैं ये बहुत ही सरल और बहुत ही आसान होते हैं, जो हमारी रोज की डेली लाइफ को डेली लाइफ में होते हैं। तो दोस्तों, इन छोटे छोटे कामों से क्या होता है, हमारे घर के काम आसान हो जाते हैं, जल्दी हो जाते हैं और साथ ही में पैसों की भी बचत करते हैं। तो इन छोटी छोटी टिप को हमें अपनाना चाहिए। तो दोस्तों, चलो चलते हैं मेरी आज की पहली टिप की तरफ। मेरी आज की पहली टिप है ये ऑनियन को लेके। अक्सर हम लोग सब्जी काटते हैं और सब्जी काटते हैं तो हम सब्जी, हमें पता नहीं होता है कि हमें चॉपिंग बोर्ड से सब्जी को कैसे उतारना है। तो हम किसी भी पोजीशन में किसी भी साइड से हम उतारते हैं तो क्या होता है, हमारी सब्जी गिर जाती है। जैसे ये मेरी सब्जी गिर गई है। तो ये जो पकड़ने वाला हैंडल होता है, इसका मेन कारण होता है कि हमें सब्जी को यहाँ से उतारना होता है। इससे क्या होता है, हमारी सब्जी गिरती नहीं है और जिस बॉक्स में या जिस प्लेट में या जिस बाउल में हमें डालनी होती है उसी में जाती है। तो दोस्तों, आपको ये टिप पसंद आई होगी। तो चलो चलते हैं मेरी नेक्स्ट टिप की तरफ। मेरी नेक्स्ट टिप है ये वुलन ड्रेस या कोई भी t shirt. अक्सर बच्चे बाल काटने जाते हैं बार्बर के वहां और किसी भी कपड़े को पहन के ले जाते हैं। तो उसमें क्या होता है, जो छोटे छोटे बाल होते हैं वो कपड़ों में चिपक जाते हैं और ख़ास तौर पर गर्म कपड़ों में तो बहुत ही जल्दी चिपक जाते हैं और निकलते भी नहीं। ये धोने पर भी या हमें झाड़ने पर भी नहीं निकलते। तो इससे हमारी t shirt खराब हो जाती है और जब हम पहनते हैं तो उसे हमारे शरीर में खुजली होने लगती है। और जो गर्मियों के कपड़े में t shirt में लगता है उसमें भी हम निकालने की कोशिश करते हैं, लेकिन फिर भी छोटे छोटे बाल हमारे चिपक जाते हैं। तो दोस्तों, मैं लेके आई हूँ एक टिप, ये ब्रश से। ये ब्रश को हम ब्रश से हम जैसे मेरे पास ये ब्रश है, ये मेरे पास नया ही ब्रश था तो मैंने सोचा इसे ही यूज़ कर लेती हूँ। आप लोगों के पास अगर कपड़े धोने वाला ब्रश है तो आप लोग उसे भी यूज़ कर सकते हैं। जो नया कपड़े धोने वाला ब्रश है होता है, उससे जो बाल होते हैं बिल्कुल एकदम कड़क होते हैं, तो उससे आप इस t shirt को अच्छे से रब करें। जहाँ पे जहाँ पे बाल हैं वहाँ पर वहाँ पर रगड़ें तो आपके वो बाल निकल आएंगे। तो देखिए, मैं जैसे निकाल रही हूँ, ये मेरी ऊलन t shirt है तो मैं इसमें निकाल रही हूँ। तो ऊलन t shirt से जब निकल सकते हैं तो सिंथेटिक से तो आराम से निकल सकते हैं। तो ये देखिए, छोटे छोटे बाल हैं, इसे मैं अच्छे से निकाल दे रही हूँ। इससे क्या होगी, हमारी t shirt बेकार होने से बच जाएगी, साथ ही में हमारे पैसों की भी बचत होगी। ये छोटी छोटी tips होती हैं जो हमारे रोज की लाइफ को आसान बनाती हैं। ये देखिए दोस्तों, मैंने बहुत सारे बाल इस t shirt से निकाल दिए हैं।
आप लोग के पास अगर ऐसा ब्रश नहीं है तो आप लोग कपड़े धोने वाला ब्रश का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। होप आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, जो चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना, साथ ही में अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना। ऐसी छोटी छोटी tips हमारी लाइफ को आसान बनाती हैं और आपके एक लाइक से आपका कुछ नहीं जाएगा, मेरा हौसला बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, आपको कौन सी टिप पसंद आई प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में
कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपने अपने कामों में व्यस्त रहें। Bye bye, take care.